C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है तक्षा साथ की गनित की पाठ्य पुस्तक का ध्वनी पाठ अध्याय तेरह घातांक और घात प्रिष्ठ 279 प्रश्नावली तेरह दशम लवेक 1. निम्न लिखित के मान ग्यात कीजिये 1. दो के उपर घात 6 2. नो के उपर घात 3 3. घ्यारह के उपर घात 2 4. पांच के उपर घात 4 2. निम्न लिखित को घातांकी या रूप में व्यक्त कीजिये 1. छै गुणा छै गुणा छै गुणा छै 2. ती गुणा टी 3. बी गुणा बी गुणा बी गुणा बी 4. पांच गुणा पांच गुणा साथ गुणा साथ 5. दो गुणा दो गुणा एक गुणा एक 6. एक गुणा एक गुणा एक गुणा एक गुणा सी गुणा सी गुणा सी गुणा सी गुणा डी 3. निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक को घातां की ये संकेतन में व्यक्त कीजिए 1. पांच सौ बारह 2. तीन सौ तैंतालीस 3. साथ साउनतीस 4. तीन हजार एक सौ पच्चीस 4. निम्नलिखित में से प्रत्येक भाग में जहां भी संभव हो बड़ी संख्या को पहचानिये 1. चार के उपर घात तीन या तीन के उपर घात चार 2. पांच के उपर घात तीन या तीन के उपर घात पांच 3. दो के उपर घात आठ या आठ के उपर घात दो 4. 100 के उपर घात दो या 2 के उपर घात 100 5. 2 के उपर घात 10 या 10 के उपर घात दो 5. निम्न लिखित में से प्रत्येक को उनके अभाज्य गुणन खंडों की घातों के गुणन फल के रूप में व्यक्त कीजिए 1. 648, 2. 405, 3. 540, 4. 3600 6. सरल कीजिए 1. 2 गुणा 10 के उपर घात 3 2. 7 के उपर घात 2 गुणा 2 के उपर घात 2 3. 2 के उपर घात 3 गुणा 5 4. 3 गुणा 4 के उपर घात 4 5. 0 गुणा 10 के उपर घात 2 6. 5 के उपर घात 2 गुणा 3 के उपर घात 3 7. 2 के उपर घात 4 गुणा 3 के उपर घात 2 8. 3 के उपर घात 2 गुणा 10 के उपर घात 4 साथ, सरल कीजिए एक, माइनस चार के उपर घात तीन दो, माइनस तीन गुणा माइनस दो के उपर घात तीन तीन, माइनस तीन के उपर घात दो गुणा माइनस पाँच के उपर घात दो चार, माइनस दो के उपर घात तीन गुणा माइनस दस के उपर घात तीन 8. निमनलिखित संख्याउं की तुल्ना कीजिये 1. 2.7 गुणा 10 के उपर घात बार है 1.5 गुणा 10 के उपर घात 8 2. 4 गुणा 10 के उपर घात 14 है 3.10 के उपर घात 17 है तेरह दशमलव तीन घातांकूं के नियम तेरह दशमलव तीन दशमलव एक एक ही आधार वाली घातूं का गुणन एक, आईए दो के उपर घात दो गुणा दो के उपर घात तीन को परिकलित करें दो के उपर घात दो गुणा दो के उपर घात तीन बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर दो के उपर घात पांच बराबर दो के उपर घात दो जमा तीन ध्यान दीजिये के दो के उपर घात दो और दो के उपर घात तीन में आधार एक ही, यानि समान है, तथा घातांकों का योग अर्थात दो और तीन का योग पाँच है. प्रिष्ठ दोसो सत्तर 2. मैनस तीन के उपर घात चार गुणा मैनस तीन के उपर घात तीन. बराबर, मैनस तीन गुणा मैनस तीन गुणा मैनस तीन गुणा मैनस तीन के उपर घात साथ. बराबर, मैनस तीन के उपर घात चार जमा तीन. पुना ध्यान दीजिये के आधार एक ही है, तथा घातांकों का योग चार जमा तीन बराबर साथ है. तीन. एके उपर घात दो गुणा एके उपर घात चार. बराबर, ए गुणा ए, गुणा, ए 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 बराबर एके उपर घात चै. टिपनी, आधार एक ही है तथा घातांकों का योग दो जमा चार बराबर छे है इसी प्रकार सत्यापित कीजिए के चार के उपर घात दो गुणा चार के उपर घात दो बराबर चार के उपर घात दो जमा दो तथा 3 के उपर घात 2 गुणा 3 के उपर घात 3 बराबर 3 के उपर घात 2 जमा 3 है क्या आप बॉक्स में उपयुक्त संख्या लिख सकते हैं मैनस 11 के उपर घात 2 गुणा 6 बराबर 11 के उपर घात डैश याद रखिये आधार एक ही है B कोई भी 0 येतर पूर्णांक है C के उपर घात 3 गुणा C के उपर घात 4 बराबर C के उपर घात डैश C कोई भी 0 पूर्णांक है D के उपर घात 10 गुणा D के उपर घात 20 बराबर D के उपर घात डैश यहाँ से हम व्यापक रूप से यह कह सकते हैं के एक शुन्येतर पूर्णांक A के लिए A के उपर घात M गुणा A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M जमा N होता है जहां M और N पूर्ण संख्याई हैं प्रयास कीजिए सरल करके घातां की ये रूप में लिखिए 1. 2 के उपर घात 5 गुणा 2 के उपर घात 3 2. P के उपर घात 3 गुणा P के उपर घात 2 3. 4 के उपर घात 3 गुणा 4 के उपर घात 2 4. A के उपर घात 3 गुणा A के उपर घात 2 गुणा A के उपर घात 7 5. 5 के उपर घात 3 गुणा 5 के उपर घात 7 गुणा 5 के उपर घात 12 है 6. माइनस 4 के उपर घात 100 गुणा माइनस 4 के उपर घात 20 सावधानी 2 के उपर घात 3 गुणा 3 के उपर घात 2 पर विचार कीजिए क्या आप घातांकों को जोड सकते हैं? नहीं, क्या आप बता सकते हैं, क्यों? दो के उपर घात तीन का आधार दो है, और तीन के उपर घात दो का आधार तीन है, आधार एक समान नहीं है 13.3.2 एक ही आधार वाली घातों का विभाजन आईए, तीन के उपर घात साथ भाग तीन के उपर घात चार को सरल करें तीन के उपर घात साथ भाग तीन के उपर घात चार बराबर तीन के उपर घात साथ बटा तीन के उपर घात चार बराबर तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन बटा तीन गुना तीन गुना तीन बराबर तीन के उपर घात तीन बराबर तीन के उपर घात साथ घटा चार इस प्रकार तीन के उपर घात साथ भाग तीन के उपर घात चार बराबर तीन के उपर घात साथ घटा चार है। ध्यान दीजिये के तीन के उपर घात साथ और तीन के उपर घात चार के आधार एक ही हैं और तीन के उपर घात साथ भाग तीन के उपर घात चार बराबर तीन के उपर घात साथ घटा चार हो जाता है। इस प्रकार 5 के उपरघात 6 भाग 5 के उपरघात 2 बराबर 5 के उपरघात 6 बटा 5 के उपरघात 2 बराबर 5 गुणा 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 5 बटा 5 गुणा 5 बराबर 5 गुणा 5 गुणा 5 गुणा 5 गुणा 5 बराबर 5 के उपरघात 4 बराब चार भाग एके उपर गात दो बराबर पाँच के उपर गात छे घटा दो, या पाँच के उपर गात भाग पांच के उपर गात दो है. प्रिष्ठ 271 बराबर एक के उपर घात चार घटा दो या एक के उपर घात चार भाग एक के उपर घात दो बराबर एक के उपर घात चार घटा दो है क्या अब आप तुरंत उत्तर दे सकते हैं? दस के उपर घात आठ भाग दस के उपर घात तीन बराबर 10 के उपर घात 8 घटा 3 बराबर 10 के उपर घात 5 7 के उपर घात 9 भाग 7 के उपर घात 6 बराबर 7 के उपर घात डश A के उपर घात 8 भाग A के उपर घात 5 बराबर A के उपर घात डश शुन्येतर पूर्णांक B और C के लिए B के उपर घात 10 भाग B के उपर घात 5 बराबर B के उपर घात डाश C के उपर घात 100 भाग C के उपर घात 90 बराबर C के उपर घात डाश व्यापक रूप में किसी भी शुनियेतर पूरणांक A के लिए A के उपर घात M भाग A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M घटा N होता है जहां M और N पूर्ण संख्याई हैं तथा M N से बड़ा है प्रयास कीजिए सरल करके घातां की ये रूप में लिखिए उदहरण के लिए 11 के उपर घात 6 भाग 11 के उपर घात 2 बराबर 11 के उपर घात 4 1. 2 के उपर घात 9 भाग 2 के उपर घात 3 2. 10 के उपर घात 8 भाग 10 के उपर घात 4 तीन, नौ के उपर घात ग्यारह, भाग नौ के उपर घात साथ चार, बीस के उपर घात पंदरह, भाग बीस के उपर घात तेरह पांच, साथ के उपर घात तेरह, भाग साथ के उपर घात दस तेरह दशमलव तीन दशमलव तीन एक घात की घात लेना निमने लिखित पर विचार कीजिए दो के उपर घात तीन के उपर घात दो और तीन के उपर घात दो के उपर घात चार को सरल कीजिए अब, दो के उपर घात तीन के उपर घात दो कार्थ है, दो के उपर घात तीन का स्वयम से दो बार गुणा किया गया है दो के उपर घात तीन के उपर घात दो बराबर दो के उपर घात तीन गुणा दो के उपर घात तीन जमा तीन चुकि A के उपरगात M गुणा A के उपरगात N बराबर A के उपरगात M जमा N है बराबर 2 के उपरगात 6 बराबर 2 के उपरगात 3 गुणा 2 अर्थात 2 के उपरगात 3 के उपरगात 2 बराबर 2 के उपरगात 3 गुणा 2 इसी प्रकार 3 के उपर घात 2 के उपर घात 4 बराबर 3 के उपर घात 2 गुणा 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 8 है, बराबर 3 के उपर घात 2 गुणा 4, क्या आप बता सकते हैं के 7 के उपर घात 2 के उपर घात 10 किसके बराबर है? अत्ह है, 2 के उपर घात 3 के उपर घात 2 बराबर 2 के उपर घात 3 गुणा 2 बराबर 2 के उपर घात 6, 3 के उपर घात 2 के उपर घात 4 बराबर 3 के उपर घात 2 गुणा 4 बराबर 3 के उपर घात 8 प्रयास कीजिए, सरल करके उत्तर को घातां की ये रूप में व्यक्त कीजिए एक, छे के उपर घात दो, के उपर घात चार दो, दो के उपर घात दो, के उपर घात सौ तीन, साथ के उपर घात पचास, के उपर घात दो, चार, पांच के उपर घात तीन, के उपर घात साथ प्रिष्ठ दो सौ बहत्तर, साथ के उपर घात दो, के उपर घात दस, पराबर, साथ के उपर घात दो गुणा दस, बराबर साथ के उपर घात बीज एके उपरगात दो के उपरगात तीन बराबर एके उपरगात दो गुणा तीन बराबर एके उपरगात छै एके उपरगात एम के उपरगात तीन बराबर एके उपरगात हैम गुणा तीन बराबर एके उपरगात तीन हैम उपरोक्त से हम व्यापक रूप से कह सकते हैं कि किसी शून्यतर पूर्णांक A के लिए A के उपर घात M के उपर घात N बराबर A के उपर घात M N होता है, जहां M और N पूर्ण संख्याएं हैं। उदहरन साथ, क्या आप बता सकते हैं कि 5 के उपर घात 2 गुणा 3 और 5 के उपर घात 2 के उपर घात 3 में से कौन बड़ा है। हल, 5 के उपर घात 2 गुणा 3 कार्थ है कि 5 के उपर घात 2 को 3 से गुणा किया गया है। अर्थात यह है, 5 गुणा 5 गुणा 3 बराबर 75 है। परंतु 5 के उपर घात 2 के उपर घात 3 कार्थ है कि 5 के उपर घात 2 का स्वयम से 3 बार गुणा किया गया है। अर्थात यह है, 5 के उपर घात 2 गुणा 5 के उपर घात 2 गुणा 5 के उपर घात 2 बराबर 5 के उपर घात 6 बराबर 15,625 है। अथ है, 5 के उपर घात 2 के उपर घात 3 पांच के उपर घात 2 गुणा 3 से बड़ा है। 13.3.4 समान घातांकों वाली घातों का गुणन क्या आप दो के उपर घात तीन गुणा तीन के उपर घात तीन को सरल कर सकते हैं? ध्यान दीजिये कि यहां दोनों पदों दो के उपर घात तीन और तीन के उपर घात तीन के आधार भिन भिन हैं, परन्तु इनके घातांक समान हैं अब, दो के उपर घात तीन गुणा तीन के उपर घात तीन बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन बराबर छे गुणा छे गुणा छे गुणा देखिए, 6 आधारूं 2 और 3 का गुनन फल है। देखिए, 3 के उपर गात 2 गुना ए के उपर गात 2 बराबर 3 गुना ए गुना ए। देखिए, 3 गुना ए के उपर गात 2 बराबर 3 गुना ए के उपर गात 2 ध्यान दीजे, 3 गुना एक बराबर 3 ए। इसी प्रकार ए के उपर गात 4 गुना बी के उपर गात 4 बराबर ए गुना ए गुना ए गुना ए गुना ए गुना ए गुना बी गुना बी गुना बी बराबर ए गुना बी गुना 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 ए गुना के उपर घात चार, ध्यान दीजिये के A गुणा B बराबर A B है। प्रिष्ठ 273 व्यापक रूप में किसी भी शूनियतर पूरणांक के लिए A के उपर घात M गुणा B के उपर घात M बराबर A B के उपर घात M होता है, जहां M एक पूर्ण संख्या है। उद्धाहरण 8 निम्नलिखित पदों को घातांकी य रूप में व्यक्त कीजिये। 1. दो गुणा 3 के उपर घात 5 2. दो A के उपर घात 4 3. माइनस 4 M के उपर घात 3 हल 1. दो गुणा 3 के उपर घात 5 2. दो गुणा 3 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 2 गुणा 3 भराबर 2 के उपर घात 5 गुणा 3 के उपर घात 5 2. दो A के उपर घात 4 बराबर 2 A गुणा 2 A गुणा 2 A गुणा 2 A गुणा 2 A बराबर 2 के उपर घात 4 गुणा A के उपर घात 4, 3, minus 4M के उपर घात 3 बराबर, minus 4 गुणा M के उपर घात 3, बराबर, minus 4 गुणा M के उपर घात 3, बराबर, minus 4 गुणा M के उपर घात 3, प्रयास कीजिये, A के उपर घात M गुणा B के उपर घात M बराबर, A, B के उपर घात M का प्रयोग करके, अन्य रूप में बदलिये, 1. 4 के उपर घात 3, गुणा 2 के उपर घात 3, 2. 2 के उपर घात 5, गुणा B के उपर घात 5, 3. A के उपर घात 2, गुणा T के उपर घात 2, 4. 5 के उपर घात 6, गुणा Mाइनस 2 के उपर घात 6, 5. माइनस 2 के उपर घात 4, गुणा Mाइनस 3 के उपर घात 4, अभी आप सुन रहे थे कक्षा साथ की गणित की ध्वनी पाठ्य पुस्तक, कारिक्रम समनवयक, डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचनस्वर गौरव मारवा, तकनीकी समनवयक, बतिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक, मयंक कुमार, निर्मान सहयोग, सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्मान, विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती, C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली, भारत.